बुट बॉडिक चिन्र, लास्ट पीरेट में मैंने आपको ये जो सोरी सिखाया था, सेकेंड लिसन का सेंडर्ड फिंट का हिंदी खरवोश और हाती, इसके अंदर पूरा वीडियो में अंदर लास्ट में शायद मैं आपसे बाते नहीं कर पाई थी, तो उसमें मैं आपको ल लास्ट का पैराग्रफ है, पेज नमगर 12 का, सेकेंड लाफ पैराग्रफ है, करगोश, करगोशों के सरदार की बात सुनकर हातीयों का सरदार भैवीठ हो गया करगोश के करगोश के जो सर्दार थे जो में था, में लीडर उसकी बाते ही सुनकर हातियों का सर्दार मतलब हातियों का भी जो में लीडर था वो बहवित हो गया बहवित होना मतलब दर गया परगोश का जो सर्दार था वो हातियों के इसे भैबित हो गया वो बोला तुम लोग सच के रहे हो हाँ हाँ हम लोग सच के रहे हैं चाहे तो सरोवर पर सबकर देखताई सरोवर मतलब क्या जो नदी का किनारा था नदी का का तालाब था उसके इंदर जैसे हम मिरर में अपने ँठारा ही दिखेगा आप जो भी मिरर में देखेंगे, आईने में आपका छेरा देखते हैं वो आईडे में हमारा ही छेरा लिखता है और किसी का लिखता है क्या नहीं जैसे कोई एनिवल भी देखेगा डॉग भी देखेगा तो उसका है रिफ्लिक्षन चाहता है और किसी का प्रतिविपन नहीं चाहता है तो इसके लिए वोड़ों ने एक तब सोचके खर्वोष ने एक तब आईदे रगती किया था हाँ हाँ हम लोग सच खेरे हैं चाहे तो सरोवर में चलके देख लो उनमें से एक खर्वोष ने कहा हाकियों का सरदार डर्ते रर्ते बोला हम सरोर पर चलकर चद्रमा से माफी मावना साथे हैं करकुष का सरदार मनी मन में मुस्कुराते हैं बोला चलिए माराज हम आपको सरोर की तरफ ले चलते क्या चलिए हम आपको सरोर की तरफ ले के चलते हैं काफी रत हो गए थी थड़ी थड़ी हवा चर रहे थी सरोर की लेहरे भी उपर नीचे हो रहे थी थड़ी थड़ी हवा चर रहे थी रात के समय नानादी के किनारे वैसे भी थड़ा रहता है अजुको जो इर्या रहता है वो थंडा ही रहता है क्योंकि पानी की कारण जो गरम हवा की भाफ आती है थंडे पानी में तबिल होके फिकती है इसके लिए वो थंडा हो रहा था अब भी हाती और खर्वोश वाँ पहुंचे सरोवर के जल्बे चद्रमा की परशाई देखकर खर्वोश के सरदार ने कहा देखिए माराज चद्रमा गोज से काप रहे हैं काप रहे हैं मतलब शेक हो रहा है बहुत उसा है आप शिक्रे ही यहां से दूर से ले जाएए आप फटक से यहां से चले जाओ हातीयों के सरदार ने दूसरे हातीयों के ओर देखा सभी डर गए डर गए थे सरदार ने चद्रमा के सून उठा कर शमा मांगी सून उठा कर उसने शमा मांगी शमा मंतिर खा कि हमें शमा कर दीजिए किसको कहा इसने किसको कहा ये कोशन अगर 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 डालती हूँ तो आपको ये बोलना चाहिए हाथियों ने चंद्रमा से शमा मंगी क्यों शमा मंगी क्योंकि वो वहाँ पे नदी की किनरे आ गए थे तो खरबोश को रुखसान कर रहे थे और जो नदी का पानी था उसको भी वो गदा कर रहे थे हम अपनी गलती फिकर करते हैं अब से हम कभी किसी को तंग नहीं करेंगे अब से हां मतलब अभी हम इस तैम से किसी को भी परेशान नहीं करेंगे तर्म नहीं करेंगी तो सबी हाती उसी शन जंगल से चले गए उसी शन मतलब उसी टैम पे उसी टैम पे हो लो पांसे सब हाती निकल गए तो आप इसे किसका राज हो गया हाँ पे खरगोश का यहाँ पे डिक्टेशन वर्ट्स दिये वे है वो आपके एक टिक्टेशन 10-10 सीखना है कंटिन्यू लिखके 10-10 सीखना है मैं आपको बोलके बताऊंगी सरोवाज, खरगोश, चिंती, प्रिक्ष, प्रोज, शीकल, सरवनाश, भैवी, चंजरमा और परचाई परचाई मतलब शेडो बाकी का शब्दार्थ है, जो मीटिंग्स है आपको नोट्स तो उसकूल से मिलेगे लेकिन नोट्स मिलने के पहले आपको ये कप्लेट करना है सरोवाज, मतलब तलाब, पॉर्ड, सरदार, भुखिया मतलब जो मेन आद्मी रेता है वो जी, तलाश, खोश, बुखी, उदास, मतलब सैरोना पुचलना, दबाना, पुचलना मतलब दबाना ऐसे दबा दिया था उन्होंने हाथी में अपने बैर से करभोश को जिन्तिक, परिशाद, परिशाद, बुखी, प्रोद, उस्सा, विशाद, बहुत बड़ा तल्वी, उपाए, शिक्र, जल्दी, विख्री, सर्वनाज, सब कुछ खतम होना वह भी, तरह हुआ, पर्चाई मतलब छाया, शेडो, शमा मतलब उसी समय, शन मतलब उसी समय इमिजेनली, ये आपको बताया हुआ रहे हैं इसके अंदर आपको ये लेसन रीड करना है, रीड करके इसके एक शब्द आपको बढ़ने है, बढ़ने के बाद में ये जो मैंने आपको हूमबग दिया है पेज नमर थर्टीन का थर्टीन का, वो आपको हूमबग है ओके, नेक्स विड़र में हम मिलेंगे, थैंक यू